दोस्तों नमस्कार मैं अजय पत्रकार पूरे बंगला देश में हिंदू मंदिर बौध इस्थान चर्च और शियाओं के आवासों पे मजजदों पे और खास उसे कार्यानों के वस्तिदों पे जबर्जस्त हमले हो रहे हैं पूरी राथ हमला हुआ है कल लूट पाठ हुई औ लूट पाठ के बाद कई स्थानों पे मंदिर तोड़े गए चर्च तोड़े गए शियाओं के मजजदों पे हमले हुए और आपको बताना है कि भारत के जो बहुत बड़े सर्कुलर होते थे वो सब खामोस हैं ममता बनर जी भी खामोस हो गई ताजुब यह है कि बड़े योजना बत तरीके से एक करोर लोगों को भारत में इंट्री कराने की योजना है वो सबूत अब पता चल ले हैं करीब 15-20 रोज पहले ममता बनर जी ने कहा था कि जो भी आएगा हम उसको बहुत स्वागत से सम्मान से अपने लाएंगे उनको बढ़े नास्ता पानी कराएं इनकी आर में आपको बता रहे हैं कि वहां पर हिंदू पीते जा रहे हैं कुछ हिंदू आने कोसिस करेंगे उनकी आर पर काफी तादात पर मुसलिम आ जाएंगे वहां के लोग एक योजना बत तरीके इंट्री कराने के और उसकी प्लानिंग ममता बनर जी पहले कर चुकी और कई भी चुकी एक करोड लोगों के आने के संभावना निश्यत है हो सकता यह संख्या 5-6 करोड हो और उससे क्या है ममता बनर जी का बोट बैंक बढ़ जाएगा अब ममता बनर जी के जो सपने हैं वजीर आजम बनने के प्रिधान मंतरी के तो उनके सपने पूरे हो सकते है यह बात आप उनकी पार्टी के टीमसी ने एक सब्द यूज किया है वजीर आजम जिसको कहते हैं प्रिधान मंतरी और देखिए इसमें सुवेंद अधिकारी ने ट्विट किया सुवेंद अधिकारी निकार एक करोड लोगों के प्लानिंग है और वहां पे हिंदू मंदिर सब तोड़े जाने देखिए मैं आपको सबूत सही दिखलाता हूं सुवेंद अधिकारी को नेक्स मिनिस्टर कहा जाता है ट्यमसी के लोग भी कहते हैं समानता पर ध्यान दें उन्हों का समानता पर ध्यान दें पहला बंग बद मुजूबल नहमान के विनास आप देखें जिन्हों ने बंगलादेश का निर्माड कराया जो 9 महीने जेल पर रहे जिन्हों ने यातना है उनका कतल कर दिया गया था उनके उस पे आप समझें मूर्तियां तोड़ी जाने मुजूबल नहमान के मुजूबल नहमान के तीन लड़के मार दिये गयते एक छोटा बच्च अब देखें यह देखिए यह देखिए वहां का बिलकुल उन्हों ने बताया है कि शेग मुजूबल रहमान का बिनास दूसरा बामियान बुद्ध प्रत्मा का बिनास इसका लिजल्ड क्या हुआ था मैं आपको बताना हूँ कि बामियान में बुद्ध प्रत्मा को तालिवान का हुआ था और यह देखिए बंग बंदू का जो मुझिवुल एहमान का किया गया है सुवेंद अधिकारी कहने हैं इसके पहले भी आपको बतला दें उन्होंने भी कहा कि एक करोर वहां के लोगों को इंटी कराने का है चुकि वहां के लोग पीडित हैं लात भर अटैक हो रहे हैं हिंदू मंदरों में पूरे बंगला देश में आग लगी है इसकान मंदिर जल करके खाक हो गया तमाम जगे मूर्तियां तोड़ी गई शिया मजजदों पर शिया इमाम गाई इमाम बारों में हमले हुए तमाम घर जलाए गए दुकाने लूटी गई मंदरों में तोड़ पोड़ की गई और भी बहुत कुछ बंगला देश में मुस्लिम भीर ने अर्वसंख्यक हिंदों आते हैं वहां पर आवाज में वह अपने मुझ शिले हुए हैं हमलों की चौमन से अधिक घटनाए हुई जबकि बंगला देश का राजनीतिक परदस इतियास के सबसे कठिन दावर से गुजला हिंदू मुस्लिम बीर को दया पर निर्वार है यह हमले बंगला देश वी चल हमलों की वास्तिविक संख्या नीचे दी गई सूची में बताई गई संख्या से कहीं ज्यादा हो सकती है दस्तावेज में चौवन हलवेज के सूची वद्ध किया है सरकार ने माना है चौवन उसमें सूची लगभग कई हजार जगे हमले हुए हर जिले में 27 जिलों पर देखे ट्विट किया है विशेगादर 24 ने आज सुबह सरकार गिराए जाने के बाद बंगला देश में हिंदू संख्यार के खिलाब हमलों की सूची जारी की गई क्या किसी ने सूची को अंग्रेजी अनुवात देखा है इसे बंगला देशी हिंदू बहुत इसाई एक्त पर्सद द्वारा जारी किया गया gentle guy ला में रूप्सा थाना चेत के हाई गएट गाओं में श्यामल कुमार दाश और स्वजन कुमार्दाश के घरों पर हमला, खुलना सहर के तूट पारा में खुलना जिला, एकता परसत के अद्धज, विमान बिहारी अमित, और विवा एकता परसत के अद्धज, अनिवेश सरकार छिंकू के घरों पर हमला, डाकोप के आमतली बनिसता में जेंद गाइन के घर पर और कोईरा के दायाम पार पर अल्वसंक्यक समदाए के घरों पर हमला किया गया तोरफोड की गई और लूटपाट की गई फेनी में दुरगा मंदिर पर हमला बहुत बुई देख किया गया है दिनांच पुड में फुलत ना संसान भूम। पर जब्लन कप्जा कर लिया मह संसान भूम। मंद्रों पे, मंद्रों 5 मंद्रों में तोर्फोड की सै यह चिरावंदिर थानाचेत्रे बोच-कैंव जपूर भावन संक्त संधाय के दोर्वन के मंधायलां आग से संगसे दगा चंहें कितने मंद्रॺ टा संघ्वावब देली स्टाड ने खुद इस्टार ने लिखा है, 27 जिनों में हिंदू समदाय के घरों और वेपसायों पर हमला किया गया, तमाम मंदिर तोड़े गए, रिपोर्ट के अंसाल लाल मुनी हराट में सदर उबजिला के तेली पाला गाओं और थाना रोड में प्रदीप चंद्राय और मुहिम राय क के घरों पर हमला लूट पार्ट की गई, मंदिर तोड़े गए, वह इबादत गाए भी जो शिया समदाय की तोड़ी गए, काली गण्य उबजिला में चंद्रपुर गाओं में चार हिंदू परवारों के घरों पर हमला किया गया, हातिवंद उबजिला के पुर्वों सुर हिंदू गरों पर हमला किया गया, और रेल बजार हाट में एक मंदिर पर हमला किया गया, ताजू भी यह है कि यहां पर पहले लगवग 42 परसंटेज हिंदू था, और आपको ताने तमाम मंदिर थे, इसको आजादी भी हम लोगों ने दिलाई थी, हमारे सेना के जबान मड रहे थे और इतनी बुरी इस्थित है कि पूछिये ने, आप देखें कि अजीर डोबाल जी का और खास्तों से शेख हसीना वाजित इनकी बचने की बज़े है कि अजीर डोबाल सुरू से इसमें एलर्ट रहते हैं, इन्हों ने वहां के वायूयान से और अपने बिमान लग राजियाबाद में उताला गया, सेफ हाउस में लखा गया, ममता बनर जी खामोस है, ममता बनर जी अपनी राजनीत में है कि दो चार पांच करो राज़ियों के इंटी करा दो और वो मेरे बोट बैंक बेस बन जाए, खान सामा उपजिला में तीन हिंदूों के घरों पर हमल किया, वहीं बेगुला, पटवाखाली, शेरपूर, नशिड़ा, कि शोर गंज, चटगाओ, जशोर, सत्खीरा, हवी गंज और नरयल में भी ऐसी ही घटनाय सामने आई, जहां हिंदू समदाय के घरों, दुकानों और मंदलों में जबजल, लूटपाट, तोड़फोर, वक्षित हैं, क्योंकि इसलामी आतंगवादियों इस इस्थित का फायदा उठाकर उन पर हमला करना है, इन हमलों के बीज, बामपंती, उदारवादी और इसलामबादी या तो हमलों को नकारते हैं, या उन्हें उचित ठेलाने पर नजर आ रहे हैं, यही नहीं आपको बत हमले के बाद भारत में का बय उडाई जा रही है, इस तरह की, कि देखिए कि अगर बेरोजगारी रहेगी, अगर लोगों की बात नहीं सुनी जाएगी, अर्विसंक्यों के साथ गलत किया जाएगा, तो मुल्क में ऐसा ही होगा, भारत से नेरेटिव जोलना है, जबकि भा अभी वी, आर्मी ना अभी तक पे आसरत हुई, नहीं उसकी सोच रही, नहीं कभी सक्सेज हो सकती, भारत का लोकतंतर बहुत मजबूत है, दूसरी बात, जब प्रिधान मंत्रिय सरकार कमजोर होती, तब ऐसा होता है, यहां के प्रिधान मंत्री बोल्ड है, उस लेविल का कोई लीडर नहीं, यह देखिए, आपको सबसे बड़ी बात बता दे, एक योजना बत तरीके से ममता बनर जी, माल्डा जो कांग्रिज जिस बेस पे आई है, माल्डा के जरिए इंटी होती थी, दिनासपुर की जगह से इंटी होती थी, और जलपाई गुर और कूच बिया कि योजना बत तरीके से इन जगहें पे बंगला देशी हो और रोई गया, पूरे देश की सीमाओं पे, यहां पड़ भी है, बेंगौल गवर्रमिन किसी तरह से इनको इंटी कराने का प्रयास कर लाई है, इसके लिए भारत को ध्यान देना पड़ेगा, चुकि ममता बनर ज कि गई, सदर, पंजगर, वार टू और तीन में अब्शंको के घरों, मंद्रों में और बहुत ग्रहों में और चर्चों में हमला हुआ, तोरफोर की गई, लूट पार्ट की गई, लुचा गाई, नोवा खाली के हटिया के सूनाडिया में सहिद राए के घर पर हमला कर लू दिया गया देखे लगातार इसमें होडा परन्तु इसमें आप समझ लीजे भारत के जो लीडर्स हैं वो सब खामोश उन अलबसंक्रों को कहना चाहिए कि बंगला देश में भी अलबसंक्रों पर अत्या चालूर और इधर आपको बताना है भारत में नेलेटिव सेट है जिसम पर भेष्टा चाहर बहुत ज्यादा इसको ठीक कीजिए नहीं तो यहां से यहां के वी उनको जाना पड़ेगा अब देखे उन्होंने जो दद्दस लोगों की संती बनाई है उसमें एक हिंदू जो को भी रखा है और जिनको लखा है वो दुनिया के माने हुए अल्क सास् सब्सक्राइब रोकना होगा बाहरी लोगों को भारत से में आने के लिए नहीं तो एक समिश्य और हो जाएगी ममता बनर जी उन लोगों के सपोर्ट कर रही है अंदुरूनी नमस्कार दोस्तों